बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, खुशामदीद कहते हैं आपको अपने चैनल टेक्निकल हब मेहर में और मैं हूं उमैर सईद। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि गाड़ियों के नए नए features और टेक्नोलॉजी को लेके हम आपके लिए नई नई वीडियोस लेके आते हैं। ऐसा ही हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड और दिलचस्प होने वाली है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ, जुड़े रहिए हमारे साथ। तो दोस्तों, आज हम जिस गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं वो है Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus। Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus की अभी तक पाकिस्तान में कीमत जारी नहीं हुई। तफसीलात के मुताबिक ये पता चला है कि बुगाटी की अभी तक पाकिस्तान में मुकर्रर करदा कीमत लॉन्च नहीं हुई। उम्मीद है कि बहुत जल्द इसकी कीमत पाकिस्तान में लॉन्च हो जाएगी और इसकी लॉन्चिंग डेट भी अभी तक पाकिस्तान में बताई नहीं गई। लेकिन इत्तला के मुताबिक ये पता चला है कि जुलाई या अगस्त में मुमकिन है कि बुगाटी की पाकिस्तान में लॉन्चिंग हो जाए। तो दोस्तों, अगर इस गाड़ी के इंजन की बात करें तो Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus 8.0L Quad-Turbo W16 Gas engine, जो कि 1578 horsepower की तकवीत रखता है, जो कि 1180 lb/ft ऑल में टॉर्क फराहम करता है और ट्रांसमिशन इंजन है। DGS speed 7 wheel driver और 3 प्लस सुपर स्पोर्ट के साथ ये इंजन लगाया गया है। और अगर इस गाड़ी की माइलेज की बात करें तो ये गाड़ी सिटी में तकरीबन 9 MPG और Highway पे तकरीबन ये चौदह, चौदह MPG एवरेज देता है। ईंधन के टैंक की गुंजाइश अगर बात करें तो इस गाड़ी में 11 MPG मुश्तरक गैलन है, जो कि 22 गैलन की गुंजाइश रखता है। और दोस्तों, इन्फॉर्मेशन के मुताबिक ये भी सामने आया है कि Bugatti Chiron Sport 300 Plus की कीमत सरकारी लॉन्च की अपडेट के बाद ही की जाएगी। लेकिन एक खबर के मुताबिक ये भी पता चला है कि अगर कीमत की बात करें तो पाकिस्तान में इसकी कीमत तकरीबन उनतालीस लाख डॉलर बताई जा रही है। और दोस्तों, आपको पता ही है कि बुगाटी की अगर खूबसूरती की बात करें तो ये गाड़ी का कोई मुकाबला नहीं। कीमत में अगरचे ये गाड़ी बहुत महंगी है, लेकिन ये अपनी खूबसूरती और पायदारी में उससे भी ज्यादा अहम है। अगर इस गाड़ी की फ्रंट शेप की बात करें तो ये गाड़ी एक अपना रूप रखती है, एक अपना रंग रखती है और एक अपना स्टाइल रखती है। इसका सामने की तरफ लगा हुआ छोटा सा गोल लोगो इसकी शख्सियत और इसकी खूबसूरती को और चार चांद लगाता है, जो कि इसके ड्राइवर की पर्सनैलिटी को जाहिर करता है। इसका फ्रंट सीन नए डिजाइन के मुताबिक लॉन्च किया गया है। तो इसके टायर्स का मटेरियल बहुत ही उम्दा क्वालिटी का होता है, जो कि रोड ग्रिप के साथ इस गाड़ी को चलने में बहुत आसानी देता है। और अगर इसके अलाई व्हील्स की बात करें तो इसके अलाई व्हील का मटेरियल बहुत ही उम्दा किस्म का होता है।
जो कि स्पेशल स्टील के साथ तैयार किया जाता है। दोस्तों, अगर इस गाड़ी में बैठने की गुंजाइश की बात करें तो इस गाड़ी में सिर्फ दो सीट्स हैं जो कि फ्रंट पर हैं। इस पे बैक सीट नहीं होती क्योंकि ये एक स्पोर्ट कार है, इसलिए इसमें जस्ट दो सीटें होती हैं फ्रंट की तरफ। और अगर इसके बैक की बात करें तो इसका बैक का एक खूबसूरत लोगो है जो इसकी शख्सियत को और खूबसूरत बनाता है, जो कि पीछे से देखने में इसकी एक अलग पहचान रखता है। दोस्तों, अगर इसके इंटीरियर की बात करें तो इसके आगे वाली सीट्स बहुत ही उम्दा और पायदार लेदर से बनाई जाती हैं जो कि बहुत ही कंफर्टेबल और सॉफ्ट होती हैं। इसमें ब्रेकिंग सिस्टम बहुत ज़बरदस्त लगाया गया है, पावर व्हील, पावर स्टीयरिंग और बहुत सारी खसूसियात इस गाड़ी में लगाई गई हैं। दोस्तों, ये गाड़ी टोटली कंप्यूटराइज होती है जिसमें ज़रा सी भी गुंजाइश नहीं कि ये गाड़ी कोई मसला पेश करे। इस गाड़ी की पाँच साल की वारंटी भी दी जाती है ताकि पाँच साल में अगर कोई गाड़ी ये मसला करे तो कंपनी इसको फ्री में रिकवर करके देती है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको ये हमारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये गाड़ी कैसी लगती है। मिलेंगे आपको किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।